नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv. मैं हूं आपके साथ वंशिता शर्मा। खास कार्यक्रम जाहिर है में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपको बताएंगे आपके आसपास, आपके राज्य, आपके राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कुछ अहम खबरें। इसके अलावा हमारे आज के दिव्य हिमाचल समाचार पत्र पर भी नजर डालेंगे। आइए करते हैं कार्यक्रम की शुरुआत। कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे अंतर्राष्ट्रीय खबरों से। सऊदी अरब के अधिकारियों ने हाल ही में जेद्दा शहर में एक रेस्टोरेंट को बंद कर दिया है। ऐसा आरोप है कि ये रेस्टोरेंट बीते 30 से अधिक सालों से अपने शौचालयों में समोसे और अन्य स्नैक्स बना रहा था। अगली खबर की बात करें तो रूस यूक्रेन युद्ध को तिरसठ दिन हो रहे हैं। इस बीच रूस की नेशनल डिफेंस मिनिस्ट्री ने बड़ा दावा किया है। मिनिस्ट्री ने कहा है कि रूसी वायुसेना ने सत्तासी सैनिक अड्डों को अपना निशाना बनाया था। इसमें खार्किव के भी दो सैनिक अड्डे शामिल थे। इस कार्रवाई में एक ही रात में यूक्रेन के 500 सैनिक मारे गए। वहीं रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने जंग के दो महीने बाद शांतिपूर्ण समझौते की बात कही है। अगली खबर की ओर बढ़ें, कोरोना की बात करें तो कोरोना वायरस के कहर के बीच ही चीन में बर्ड फ्लू के एच थ्री एन एट स्ट्रेन से इंसान के संक्रमित होने का पहला मामला सामने आया है। चीन के स्वास्थ्य प्रशासन ने मंगलवार को इसकी जानकारी दी। राष्ट्रीय खबरों की बात करें तो तमिलनाडु के तंजावुर जिले में एक बड़ा हादसा हुआ है। एक उत्सव के दौरान यहां मंदिर का रथ बिजली की तार से टकरा गया। ऐसे में करंट लगने से ग्यारह लोगों की मौत हो गई। इसमें दो बच्चे भी शामिल हैं। अगली खबर की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दो हज़ार बाईस में होने वाले पहले विदेशी दौरे का शेड्यूल आ गया है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक रूस यूक्रेन युद्ध के बीच पीएम मोदी दो मई से चार मई तक यूरोप के दौरे पर रहेंगे। वे जर्मनी, डेनमार्क और फ्रांस का दौरा करेंगे और इन देशों के राष्ट्र अध्यक्षों से मुलाकात करेंगे। बताया गया है कि मोदी जर्मनी में चांसलर ओलाफ शोल्ज के साथ द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। इसके अलावा वे भारत जर्मनी के बीच छठवीं अंतर सरकारी बैठक में भी हिस्सा लेंगे। बढ़े अगली खबर की ओर तो दिल्ली से मेरठ के बीच चलने वाली देश की पहली रैपिड रेल के ट्रायल की तैयारी शुरू हो चुकी है। अगले माह गुजरात से रैपिड रेल के कोच गाजियाबाद पहुंच जाएंगे। इन कोचों की गाजियाबाद के दुहाई डिपो में असेंबलिंग की जाएगी, जिसमें करीब एक माह का समय लगेगा। इसके बाद ट्रायल के लिए ट्रैक में उतारा जाएगा। इस तरह संभावना है कि जून के आखिरी सप्ताह में रैपिड रेल के ट्रायल शुरू हो जाएंगे।
राज्य की खबरों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में मार्च में तैयार तेरह समेत देश के 48 दवाइयों के सैंपल फेल हो गए हैं। क्षेत्रीय औषधि मानक नियंत्रक संगठन के मार्च के ड्रग अलर्ट में ये दवाएं मानकों पर सही नहीं उतरी हैं। इसमें दर्द निवारक, एलर्जी, उच्च रक्तचाप, उल्टी, किडनी, बवासीर, बुखार और संक्रमण की दवाएं शामिल हैं। अगली खबर की ओर बढ़ें तो himachal में कोरोना की चौथी लहर की आशंका के बीच सरकार गंभीर हो गई है। जिलों में 6000 कर्मचारियों को फील्ड में तैनात कर दिया गया है। इसमें स्वास्थ्य कर्मचारियों के अलावा आशा वर्कर और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की टीम बनेगी। लोगों के घरों में जाकर बीमार व्यक्ति के कोरोना सैंपल लिए जाएंगे। अगली खबर की ओर बढ़ें तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने राज्य के 135 डिग्री कॉलेजों को शिमला और मंडी राज्य विश्वविद्यालय में बांट दिया है। राजधानी शिमला स्थित समर हिल विश्वविद्यालय के अधीन छह जिलों शिमला, सोलन, सिरमौर, किन्नौर, कांगड़ा और ऊना के 88 डिग्री कॉलेज आएंगे। मंडी विश्वविद्यालय को कुल्लू, मंडी, लाहौल स्पीति, चंबा, बिलासपुर और हमीरपुर जिला के सैंतालीस डिग्री कॉलेज दिए गए हैं। आइए अब नजर डालते हैं हमारे आज के दिव्य हिमाचल समाचार पत्र पर। कांग्रेस ने आगामी विधानसभा चुनाव के लिए himachal टीम का ऐलान कर दिया है। मंडी से सांसद प्रतिभा सिंह को अध्यक्ष की कमान सौंपी गई है। अगली खबर की बात करें तो भारत में अब 6 से 12 साल आयु वर्ग के बच्चों को भी कोरोना वैक्सीन लगाई जा सकेगी। बढ़े अगली खबर की ओर तो मंडी जिला में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी का प्रश्न पत्र लीक करने के मामले की जांच के लिए पुलिस मुख्यालय की ओर से एसआईटी गठित की गई है। संपादकीय पृष्ठ की बात करें तो इसमें आज जनजातीय हाटी इस विषय पर लेख है। इसमें लिखा है कि जाहिर है चुनावी स्क्रिप्ट जितनी बेहतर होगी, राजनीतिक आत्मबल उतना ही मजबूत होगा। सवालों के घेरे तोड़ते हुए himachal भाजपा ने सरकार को आगे करके सत्ता की छवि में इजाफा करने की ठानी है। आगे का लेख आप स्वयं पढ़ें। इसके अलावा डॉक्टर वरिंदर भाटिया का लेख भुगतान संतुलन का सुप्रबंध हो, सुखदेव सिंह का लेख निर्माण सामग्री के रेट कम करवाए सरकार और छिलकों की छाबड़ी में अशोक गौतम का लेख चित्र चरित्र और प्रमाण पत्र छपा है। आप इन सभी लेखों को अवश्य पढ़ें। दर्शकों, जाहिर है मैं आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मिलेंगे इस खास कार्यक्रम के साथ कल। तब तक बने रहिए divyahimachaltv के साथ।